हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से टाटा ग्रुप के स्टॉक की, जिसने काफ़ी अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दी। बात कर रहे हैं हम Tata Elxsi की। Tata Elxsi जो ऊपर के लेवल से अब करेक्ट होता हुआ नजर आ रहा है, तो कहाँ पर सपोर्ट ले सकता है और कहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, किस टाइप की ट्रेंड लाइन्स हैं, क्या रिस्क रिवार्ड रेशियो बनता है और क्या अगेन ये मल्टी बैगर स्टॉक बन सकता है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो वीकली चार्ट यहाँ पर हमने लगा रखा है। वीकली चार्ट के ऊपर अगर आप देखें R S I fifty five point five four के आसपास की है, यानी स्ट्रेंथ अभी भी इसके अंदर है ऊपर जाने के लिए। और अगर आप इसका पूरा का पूरा चार्ट देखेंगे, जैसे मैंने आपको बताया मल्टी बैगर स्टॉक रहा है, तो लगभग आप देखेंगे सात आठ सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक जो है काम किया करता था। और अगर देखें यहाँ पर तो सात सौ रुपये के आसपास कोविड टाइम पर ये स्टॉक ने लो बनाया था अपने सात सौ के आसपास का, और उसके बाद देखिए लगभग ninety three ninety four hundred के आसपास स्टॉक जो है पहुंचता हुआ नजर आया। तो नाइन्टी फोर हंड्रेड तक स्टॉक पहुंचा है, तो आप देख सकते हैं मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। अभी नाइन्टी फोर ट्वेंटी का जो लेवल था इसका हाई था, वहाँ से स्टॉक जो है सेवेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास नीचे आता हुआ नजर आ रहा है, यानी ऑलमोस्ट दो हज़ार पॉइंट के आसपास नीचे आ चुका है। तो आर एस आई एक सपोर्टिव है, इतनी ज़्यादा वीक अभी नहीं है, और चार्ट स्ट्रक्चर भी अभी वीक नहीं हुआ है। करेक्शन है, पहले भी करेक्शन इसके अंदर हुई है। अगर आप देखेंगे इस टाइप का चार्ट पैटर्न इसका रहा है, वीकली चार्ट पैटर्न के ऊपर आप देख रहे हैं। अगर इसे थोड़ा सा और इनलार्ज करें तो आप देखेंगे कि इस टाइप का जो अपवर्ड मूवमेंट है इसका अभी भी इसका बना हुआ है। तो यहाँ पर सबसे नीचे की जो लाइन है एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन इसको देता है। तो अभी तक स्टॉक इस लाइन के आसपास नहीं आया, काफ़ी ऊपर है इससे। यहाँ पर देखिए मल्टीपल टाइम जो वीकली चार्ट्स हैं इसके ऊपर इसने सपोर्ट लिया है। सेकंड लाइन जो देख रहे हैं, पहले इसकी जो लाइन थी एक अच्छा खासा यहाँ पर रेजिस्टेंस जोन की तरह काम कर रही थी, इसको स्टॉक जो है ब्रेक नहीं कर पा रहा था, और जैसे ही इसने यहाँ पर इसको ब्रेक किया तो स्टॉक देखिए ऊपर जाता हुआ नजर आया और इसने इस लाइन को जो है रेजिस्टेंस तक पहुँचा। इसके बाद देखिए इन दो लाइंस के बीच में स्टॉक काफ़ी टाइम रहा है। पहले का जो सपोर्ट जोन था उसके आसपास और उसके बाद ऊपर का जो रेजिस्टेंस था, इन दो लाइंस के बीच में काफ़ी स्टॉक रहा है। जैसे इसको ब्रेक किया तो स्टॉक अगेन नाइन्टी फोर हंड्रेड के लेवल तक गया। बट अभी सबसे बड़ी बात है, इसको हम देखते हैं डेली चार्ट के ऊपर कि स्टॉक किस टाइप से दिखाई देता है। तो आप देखिए, जैसे मैंने आपको बताया स्टॉक ने इन्हीं लाइन्स के बीच में काम किया है पूरा का पूरा, और इस जो स्टॉक जो है इन लाइंस के ऊपर काम करते हैं, ट्रेंड लाइंस को फॉलो करते हैं, वहाँ पैसा बनाना थोड़ा सा ईजी हो जाता है, क्योंकि हमें ये पता चल जाता है कि कहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा है और कहाँ पर हमें इसे लेना चाहिए और कहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो अब देखिए सबसे बड़ी बात है कि अभी स्टॉक जो है इस वाली लाइन के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ आपको क्लियरली नज़र आ रहा है, और यहाँ पर जो है स्टॉक जाता जरूर है बट एक रेजिस्टेंस ये फेस कर रहा है इस लेवल के आसपास। आप देखिए पहले भी स्टॉक जो है इन्हीं लेवल्स तक पहुंचा था और यहाँ से स्टॉक ने बाउंस बैक किया था। आप देख सकते हैं यहाँ से बाउंस बैक करके यहाँ गया था और इसके बाद यहीं पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। अगेन इसने यहाँ से बाउंस बैक किया, इस लेवल तक जरूर पहुंचा बट स्टॉक फिर नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। तो सेवन फोर सिक्स जीरो के आसपास का पहला सपोर्ट इसका निकल कर आता है। सेवन फोर सिक्स जीरो को अगर स्टॉक ब्रेक करता है तब स्टॉक जो है सेवेंटी वन हंड्रेड के आसपास तक जाता हुआ नज़र आ सकता है। तो सेवन फोर सिक्स जीरो इसके ऊपर आपको नज़र रख के चलना है कि सेवन फोर सिक्स जीरो को अगर ब्रेक करता है तो सेवेंटी वन हंड्रेड के आसपास तक स्टॉक फिसलता हुआ नज़र आ सकता है। बट यहाँ पर एक अच्छी सपोर्ट है जिसके ऊपर पहले भी इसने काफ़ी बार जो सपोर्ट लिया है seven seven four six zero के आसपास, तो इसके ऊपर आपको नजर रख के चलना है। बट ये जो लेवल है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो आपका रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, तो हो सकता है स्टॉक इन्हीं दो लाइंस के बीच में काम करे। इसको अगर ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है ऊपर जाता हुआ नजर आएगा, बट अगर इसको ब्रेक, ब्रेक डाउन करता है तो स्टॉक वीक होता हुआ नजर आएगा। अब देखते हैं किस टाइप से ये स्टॉक आवरली चार्ट के ऊपर काम कर रहा है। तो आप देखेंगे टू आवर टाइम फ्रेम के ऊपर स्टॉक जो है इस टाइप से काम कर रहा है। इन दो लाइन्स के बीच में ये स्टॉक बना हुआ है। आपको तब तक इसके अंदर कोई भी ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है जब तक स्टॉक जो है इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ नहीं जाता है। तो आप देखेंगे एक अच्छा खासा ये रेजिस्टेंस जोन इसका बना हुआ है। जब तक ये स्टॉक इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ नहीं जाता है तब तक आपको इसके अंदर कोई भी बड़ा पैसा अभी नहीं लगाना है। जैसे ही इस लाइन को ब्रेक करेगा तो इसके अंदर एक अच्छा मोमेंटम बनता हुआ नजर जरूर आएगा। तो जो भी लेवल हो स्टॉक यहाँ पर इसे ब्रेक करेगा या यहाँ ब्रेक करेगा नहीं कह सकते, बट जब भी इसको ब्रेक करेगा तो एक अच्छा मोमेंटम बनेगा और तब तक आपको इसके अंदर ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है। अगर आप मोमेंटम प्ले करना चाहते हैं, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए शेयर को लेना चाहते हैं तो seventy one hundred, seven four six zero के आसपास भी ले सकते हैं और इवन अगर उसको ब्रेक करता है तो सेवेंटी वन हंड्रेड तक आ सकता है, उस लेवल पर ले सकते हैं। अच्छी कंपनी है, पोर्टफोलियो में रख सकते हैं और पेशेंस रख सकते हैं। बट अगर आपको सिर्फ ब्रेकआउट के ऊपर ही स्टॉक को लेना है तो आप इस लेवल का वेट कीजिए। जैसे ही इस लेवल को ये ब्रेक करेगा तो इसके अंदर मोमेंटम आ सकता है। देखिए काफ़ी टाइम से इस लाइन को इसने ब्रेक नहीं किया है और इसके नीचे ही ये स्टॉक जो है बना हुआ है। तो आपको लेना कब है, बाय कब करना है, इस लाइन को ब्रेकआउट करने के बाद बाय करना है, या फिर आप नीचे के लेवल्स के ऊपर जैसे स्टॉक कंसोलिडेट होना स्टार्ट करें वहाँ पर आप बाय कर सकते हैं, पेशेंस रख सकते हैं, तो वहाँ पर बाय कीजिए। अगर आपको पेशेंस नहीं है और ब्रेकआउट पे लेना है तो इसके ऊपर लीजिए। तो लेवल्स जैसे मैंने आपको बताया, आप ध्यान रखिए, उनको नोट करके रखिए और ट्रेंड लाइन्स को ड्रॉ करके रखिए। अगर आप इसके अंदर किसी भी टाइप का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या ट्रेडिंग कर रहे हैं तो ये लेवल्स और ये लाइन्स आपके बिल्कुल ध्यान में होनी चाहिए। और अगर देखें डेली टाइम फ्रेम के ऊपर जो आरएसआई है वो 41 के आसपास की है, तो ये वीक आरएसआई शो हो रही है कि यहाँ पर अभी वीकनेस और हो सकती है, स्टॉक थोड़ा सा कंसोलिडेट कर सकता है या थोड़ा और नीचे जा सकता है। थैंक यू, धन्यवाद।